कि लाइव पर दीजिए सर नमस्कार धारा जीस में मैं पोक्राजगिरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत जबरदस्त हो सांदार हो जिन्दाबाद हो ठीक है तो फटाफट से उपस्थिती को दर्च करा दीजिए सेशन क को शेयर कर दीजिए प्रिती जी गुड मॉनिंग जैहिन सर जीद गुड मॉनिंग कविता गुड मॉनिंग भाविका गुड मॉनिंग फटाफट से सेशन को शेयर करो लाइब करो और अगर सब्सक्राइब नहीं करे हो तो सब्सक्राइब भी कर लो एक बहुत महत्पून ड लास्ट नूंगा करके एक्जाम रिलेटेड डिसक्शन है तो फटा-फट से जुड़ जाओ जैसे ही 20 हो जाएंगे डिसक्शन को पन स्टार्ट कर देंगे तो जल्दी 20 करवाओ स्टार्य करेंटवयोर्ण ऐडर्श पत फट्स से जल्दी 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 सत्रकाश गुड मॉर्निग फ्रेम गुड मॉर्ञिंग श्रेया ंजी timing को गया आप लोग फोडा से फर्ट मॉर्ट लगाहीं यहार आप लोग फ्रसरेयं लगा अगे तो हो जाएगा तुम लोग ग गुड मॉर्णिंग सर गुड मॉर्णिंग शर्मा जी नेर्मला गुड मॉर्णिंग आयूश गूड मॉर्णिंग देवया गुड मॉर्री मैं पिछले दो दिनों से ना एक वैच्छन मेरे पास आ रहा था तो भी में नहीं है सत्यप्रकाश इंग्लिश नहीं तो मैं ट्राइब भी करता प्री में है नहीं इंग्लिश ठीक है लेगिन ऐसा कोई एक्जाम आया ना तो मैं जरूर कोशिश करूँगा करवाने की बहराल जो मैं आप लोग से बात कर रहा था देखिए समय कम है और कुछ लोगों का यह पूछना था कि actually sir cggs का section को अपन कैसे कम समय में पढ़ ले या ऐसे कौन से section है जिसमें से अच्छा खासा question आने का chance है तो मैं यहां पर वो sections लिग देता हूं ठीक है तुम लोग क्या करना सबसे पहले district वाला section जो मैंने पढ़ाया है ना उसको पढ़ लेना एक बार तो एक section तो रहेगा district इसको कर रहे ना क्योंकि इसमें बहुत अलग-अलग dimensions में मैंने चीजों को बताया है तो प्लीज इसको एक बार देख लेना ठीक है प्रिटी गुड मॉनिंग नेक्स्ट अगर जोग्रफी की बात करूं ना तो जोग्रफी में फिजिकल और इकॉनमिक ये दो भाग जोग्रफी के अच्छिस करना फिजिकल और एकॉनमिक का मतलब क्या हुआ तो आप इसमें जनगरना छोड़ देना शिक्षा छोड़ देना बाकी जोग्रफी में से question आता है ठीक है इसको ध्यान रखना mcq दिव्या कराऊंगा ना मंडे से तो है यार शाम को मंडे से शाम को 6 बजे mcq भी तो है कैसे कर रहे हो आप लोग भूल गया हो क्या जामवंत बनना पड़ेगा याद दिलाने के लिए हनुमान जी को history में ancient वाले section से जो regional dynasties है शेत्री राजवंच इसको कर लेना और इसके बाद कल्चूरी से आगे पूरा last तक ठीक है तो जोग्रफी में physical economic कर लेना ancient से history में regional dynasties करना फिर कल्चूरी से लेके पूरा last तक कर लेना ठीक है आटन कल्चर में आओगे तो ध्यान रखना एक तो 36 गड़ और एक ट्राइबल तो 36 गड़ में यहाँ पर जो गीत है उसके अलावा मृत्य है उसके अलावा जो टेस्टिवल तो राज के लोक गीत कि लोक न्रित्य लोक परव और जन्जाती परिवेश में भी सेंगे जन्जाती लोक न्रित्य जन्जाती लोग गीत और जन्जाती लोक परव पिर जन्जातियों की अर्थ्विवस्था एकॉनमी यह देख लेना इससे क्वेश्चन आता है धर्म रिलिजिन कितने गोत्रोप मानते हैं कौन कौन से भगवान को मानता है ये economy में क्या आएगा किस जन जाती का क्या कारिया है कौन से जन जाती कौन सा स्थानांतरीत क्रिशी करती है ये वाले जो facts है इतना कर ले न प्लस परियतन टूरिजम तो टूरिजम वाले जो सेक्षिन है न वो बेरे डिस्ट्रिक में खतम हो जाएगा और प्लस बस्तर जशेरा समझ गया स्टाटिक वाले सेक्षिन से प्लीज गिरी गिरी हालत में इतना करना वैसे तो बहुत सारा है बट एकदम पुछोगे कि कहां से आएगा तो एट लीस्ट यहां से तो आता ही है इसके लावा भी चीज़े बची है तो प्लीज इतना कर ले ठीक है ठीक है पुजा जी गुड़ मॉनिंग देखो कुछ लोगों का ये भी क्वेशन था कि इकॉनमिक सर्वे और बजट का क्या करें इसका महत्व कितना है तो इसका महत्व ये है वेरी माइल्ड इस साल के लिए क्यों वह इसलिए क्योंकि सरकार बदली है और कॉंग्रेस के समय में जो घटनाय घटी जो चीजे हुई मुझे नहीं लगता कि बीजेपी के शासंकार में उनमें से प्रश्ण आएंगे अब आप कहोगे सर सरकार थोड़ी क्वेशन पेपर बना रही है तो भाईया आयोग भी किसके अंदर आ रहा है तरकारे का अंदर समझ रहे नहीं समझ रहे हैं तो ऐसा मेरा मानना है कि इसमें से थोड़ा मोड़ा सेक्शन एकनॉमिक सर्वे का चैप्टर नंबर वन अच्छेस कर लेना चैप्टर वन और चैप्टर नंबर थ्री बस इतना करके चले जाना अगर मेरे पास समय बच गया पढ़ाते हुए तो मैं स्वयम इसको करा दूंगा मेरे पास समय बच समय तो फिर तो भी करा दूंगा समय निकाल के करा दूंगा अटेंशन मतलो देखेंगे कोशिश करेंगे ठीक है कोशिश करेंगे यार आप लोगों के लिए आप लोग के लिए जान हाजी रहे यार तुम लोग बस दिक्कत यह कि लाइक शेयर नहीं करते हो इतना सारा पढ सबसे पहले क्या किया जाए तो बेसिकली एक साहितकार देखा जाए ठीक है कि नहीं है अब साहितकार आप लोग जानते थे हैं अपने कोड से पढ़ते हैं तो आप लोग कभी ना ट्रेन में रिजर्वेशन कराए होंगे ना तो एक नमबर मिलता है क्या पी एन आर मिलता है पी एन आर नमबर तो आज के साहितकार के लिए आपको क्या याद रखना है पी एन आर आर से साहितकार है रमेश नयर सुनना या आर से साहितकार है रमेश नयर पी और एन से इनकी रचना है पी से याद रखना पंच रत्न एन से याद रखना नव रत्न आगे लगा देना 36 गड़के आगे क्या लगा दोगे 36 गड़के यहां भी लगा दो 36 गड़के तो 36 गड़के पंच रत्न नच याद रखना आर से क्या है रमेश नईयर, साहितकार, P और N से एक है पंचरतन, दूसरा है नवरतन तो 36 गड़ के पंचरतन, 36 गड़ के नवरतन ये बेसिकली क्या है? दोठो इनकी रचनाएं ठीक? तो इतना याद रखना अब इसके बाद क्या करते हैं? तो भी अपन अपना बस्तर संभाद बढ़ रहे हैं, एक बार इसके मैप को फिर से देखते हैं, आपको याद होना चाहिए, ये मैप मैंने कल बना के बताया था, अगर आपको याद नहीं है तो आप सभी से निवेदा नहीं के प्लीज कल वाले विडियो को देखिए, इस प्रकार से एक क्या था छोटा सा वाटर सर्कल, फिर बड़ा सा सेमी सर्कल, फिर ये एक लाइन, ये दो और ये ती, क्या-क्या नाम थे डिस्ट्रिक्स के? तो पहला था ये कांकेर, फिर था ये कोंडा गाओ, फिर था बस्तर, फिर क्या था नारायन पूर, ये बीजा पूर, ये भीया जनते वाड़ा है और ये क्या है अपना सुख्मा, समझ गये? क्या किये थे कल? कांकेर, कुंडा गाओ, बस्तर, ये तीन डिस्ट्रिक्स खतम किये थे और आज क्या करना है? बचे हुए चार खतम करना है ताकि हम लोग मंडे से जोग्रफी के सेक्शन को क्या कर सके? शुरू कर सके, ठीक है? तो आज अपन क्या करते हैं? सबसे पहले शुरूआत करते हैं अपने नारायन पुर्जिले से ठीक है? तो मैं आपको इंपोर्ट किया जैजी हाँ, आगे, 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 सरपंच आगे, तो ये हो गयARY अपना नारायन पुर्जिला ठीक है? नारायन पुर्जिले के लोकेशिन को सबसे पहले समझना है गुड मॉर्निंग मालती जी क्या गरिएगा एक और दो नौर्थ की तरफ से लाइन लीजेगा और दो साउठ की तरफ से तीन और ये चार तो पूल 4 लाइन्स हो गई दो नौर्ग अक डो साउठ से कहां से दो नौर्ग से दो साउठ से अब इसके लोकेशन को ज़रा समझना इसके धूरदक्षिन एक्सप्रीम साउठ की तरफ क्या मिलने वाला है बीजापुर, आप क्या किया जाए, प्लॉकवाइस चला जाए, प्लॉकवाइस आएंगे, ये मिलेगा अपने को महाराश्टर, उपर आ जाएंगे न, कांकेर है, और बच गया जो हिस्सा, ये अपना कुंडागाँ है, समझ गया, तो इसके साउथ, एक्स्ट्रीम साउथ में बीजापुर है, क्लॉकवाइस घूमने पर गया क्या है, महाराश्ट, पांकेर, कॉंडागाँ, ये हमने लोकेशन को देख लिया, अब आप सभी जानते हैं, पहला पॉइंट क्या होगा जी, अपना प्रशासन, आड्मिनिस्ट्रेशन, और प्रशासन में भी क्या किया जा क्या नाम है, नारायन, समझ गये कि नहीं समझ गये, और दूसरा जो विकास खंड है, उसका नाम है, और चा, क्लियर है ये बात, तो इस जिले में दो विकास खंड है, नाम है क्या, एक का नारायन पूर, दूसरे का और चा, अगला पॉइंट जिले का मुख्याले है, हेट अपन देखते हैं नाशनल हाईवे तो कि याद होगा कल मैंने बताया था कोंडा गाउं से निकल के नारायनपुर को जॉइन करता है 130D और सीधा महाराष्ट भागता है याद आया अल्लापल्ली तक नहीं याद आया जी नाशनल हाईवे नंबर 130D, D फर्दुर्ग वाला ठीक है हो गया यह अब next बेसिकली तीन पॉइंट हो गया अब आपको पता है अगला पॉइंट क्या देखेंगे विधान सभा विधान सभा इस पूरे नरायनपुर जिलेम एकट हो विधान सभा नाम क्या है नरायनपुर तो यहीं लिख देता हूं अबलक्स उसके लिए क्या मैं अपने तो विधान सभा नारायनपुर समझ गये और यहां से विधायक कौन है श्री केदार कश्यक पार्टी क्या है भारती जनता पार्टी पार्टी क्या है भारती जनता पार्टी ठीक है वर्तमान में क्या है यह तो मंत्री है, सबसे प्रमुख मंत्राले जो इनके पास है वो क्या है, वन एवम जलवाईू परिवर्तन, समझ में आया, पॉरस्टान क्लाइमिट चेंज, ये मंत्राले हैं इनके पास, डन, तो ये हो गया भई, नगर निगम का हो गये, तो इस पूरे बस्तर संभाग में एक ही नगर निगम था जगदलपुर्ज, उसको अपन कल देखके खतम कर चुके हैं, समझ गया कि नहीं समझ गये, तो यहाँ पर कोई नगर वगर निगम नहीं है, कुछ भी नहीं है, अब इसके बाद किस पर आते हैं, इतिहास पर, हिस्ट्री पर, आपको याद होना चाहिए, यह जो डिस्ट्रिक्ट है, इसका गठन, इसका फॉर्मेशन का वर्ष मैंने बताया था, 2007, आपको याद है, कल बताया था मैंने वर्ष 2007, और इसका मात्री जिला, पेरेंट डिस्ट्रिक्ट, जो था, वो था, बस्तर, तो वर्ष 2007 में बस्तर से काटके, इस नरायनपुर को सेपरेट क्या किया गया था, जिला बनाए गया था, आई होप यहाँ तक समझ गया आप लोग, ठीक है, बहुत बढ़िया, अब उसके बाद क्या किया जाए, चाइनीज में लिखा गया है तैसे, रहाए लत्वरा ठीक करन दे, तो सबसे पहले, चक्तान, कौन सा चक्तान मिलेगा रॉक, धारवाड, अब यह जो धारवाड है न, इस से खनीज, मिनरल क्या मिलने वाला है यहाँ पर, लॉह, आया, आयनूर, समझ गया, कहां से मिलेगा, तो भंडारण है, छोटे डोंगर, क्या रिजर्व है, छोटे डोंगर, क्लियर है यह बात, नेक्स्ट, अगला ध्यान रखना, परवत, हिल, तो यह यहाँ पर आपको मिलेगा, सी लिख देता हूँ, और यहाँ बहाँ नाम लिख देता हूँ, छोटे, समझ गया, यह है अपना, छोटे डोंगर, इसके बाद ध्यान रखना, यह जो डिस्ट्रिक्ट है अपना, इसके नाम पूरे आप, इस प्रकार से, पश्यम की तरफ देखें, किस तरफ, वेस्ट की तरफ खास कर, आपको ना, मिलने वाला है, अबू जुमार परवत, कौन सा हिल, यह लिखता हूँ, अबू जुमार, अबूज मार, स्थानी भाषा में अगर देखें, लोकल लाइंग्वेज में, तो अबूज मतलब अज्यात, मार मतलब परवत, ठीक है, तो क्या कहानी है, यह पूराद पूरा है अपना, अबूज मार परवत, अबूज मार का लिटरल मीनिंग मैंने क्या बुला, अज्यात आडी, ठीक है, ये question means में आया था पता है, 30 words में, अबूज हुमार से आप क्या समझे तो, अज्यात परवत, इसका literal meaning है, literal meaning मत्तब, शाब्दिकर्द, ठीक है, अच्छा, अबूज हुमार में क्या मिलेगा, तो एक मिलेंग भाईया, खुब सारे परवत, खुब सारे क्या मिलेंगे, परवत, पर अबूज मार में क्या है, घने जंगल, मतलब, बहुत dense forest है, इसमें, तो परवत भी है अबूज मार में, और dense forest, इतना dense है forest कि राजस्व का सर्विक्षण नहीं हो पाए, यहां पर, Department of Revenue का, अभी तक क्या नहीं हुआ है, यहां पर, सर्वे नहीं हुआ, इतना dens densely forested और खतरनाक टेरेन है यहां का, समझ में आया, अच्छा, बाद में फिर सरकार ही नहीं कराई, बली जंगाती रहती है, तो फिर रहना ही दो छोड़ों हटाओ, इसको पर कैसा मसोत नहीं, इतना खतरनाक ही सरकार करीच नहीं पाई, तो करना मुश्किल था, बाद में फ परवाधिक वर्षा, एक एर में माक्सिमम म रेनफॉल, 187 cm गया है, आज तक चत्यस गड़ में एरली रेनफॉल माक्सिमम म कितना गया है, 187 cm, और वो कहा हुआ है, पता है अबुजमाल में, इसलिए अबुजमाल को क्या बोलते हैं, चत्यस गड़ का चेरा पुन्जी, ठी क्योंकि आज तक एरली रेनफॉल माक्सिमम कहा गया है अब बूज माला में किता 187 सेंटीमेटर इसका ये मतलब नहीं है कि हर साल अबूज माला में सबसे जाता बारिश होती कई बार ऐसा देखा गया है कि अब बूज माला में जो बारिश होई है कि मालों डेर सो सेंटीमेटर उससे जादा एक एकश का सेंटीमीटर में होई है कई बार ऐसा देखा गया है बट कभी भी 187 से जादा बारिश रवर में नहीं हुई है समझ माया तो माक्सिमम आज तक चर्वर में कहा होई थी अब उजमान इसके क्या बोले इसको चर्वर का च राक्मनी संजय यादो बोल रहे हैं राम राम सर राम राम भाई राम ठीक है हो गया यहां तक आब इसके बाद नेक्स देखना यहां पर एक घाटी है घाटी का नाम है खुरसेल घाटी का नाम है खुरसेल घाटी इसी खुरसेल घाटी में एक जल्प्रपात है उस वाटर फॉल जल्प्रपात का भी नाम क्या है पता है खुरसेल तो घाटी खुरसेल जल्प्रपात खुरसेल अब यह खुरसेल घाटी किसलिए फेमस है पता है टीक या सागौन के लिए यहां का जो सागौन है ना वो बहुत उच्च श्रेणी का है आई क्वालिटी का बिल्कुल बर्मा टीक के जैसे बर्मा का सागौन बहुत फेमास है इसलिए नाम सुनेगो ना बर्मा टीक टीक बुलेट सागौन उसी क्वालिटी का है उसी श्रेणी का समझ भी आया तो अबूजमार के बारे में क्या देखे इस जिले के पशिमी भाग में आपको ज्यादा तर या बूजमार दिखेगा परवत है घने जंगलों में से घिरा हुआ है उसके बाद फिर या घने जंगल वहाँ पर पाई जाते हैं कहलो 187 cm आज तक सबसे आदा बारिश अबूजमार में हुई इसके 36 गड़ का चेरा पूंजी बोलते हैं खुरसेल घाटी भी वहाँ पर है खुरसेल घाटी में एक वाटरफॉल है खुरसेल वाटरफॉल ठीक है और ठीक सागोन मिलते हैं इस खुरसेल घाटी से समझ गये के नहीं समझ गये यहां तक अबूजमार अपने जन्जातियों के लिए भी बहुत फेमस है यहां पर अबूजमारिया जन्जाति मिलती है कौन सी अबूजमारिया तो मारिया जन्जाति का वह समूँ आट ग्रूप ऑफ मारियास विच आक्चुली रिसाइड इन अबूजमार आर न यहां तक आप लोग बहुत अच्छे समझ गया होंगे तो परवतों को हमने क्या किया देख लिए परवतों के बाद अगला क्या देखते थे याद होगा नदियां अब इस जिलेमे न अच्छे से देखोगे तो एक नदी का नाम है निबरा जिसके तट पर क्या है पता है जिस नारायनपुर्जिला निबरा का उधगम क्या लेंगे नारायनपुर्जिला समझ गये अगला यह अबूज मार परवतों से निकलने वाली नदी इसका नाम है गुडरा समझे तो निबरा निकलती कहां से है नरायनपुर जिले से निबरा के तट पर बैंक्स पर कौन सा शहर है नरायनपुर है गुडरा अबूजमार से निकलती है गुडरा कहां से निकलती है अबूज मार परवतों से याद रखना ठीक है अच्छा ओर्चा का भी एक नाम है ओर्चा का नाम भी लिख देता हूँ यहाँ पर ओर्चा क्या बोलते हैं पता है इसको बोलते हैं अबूज मार का प्रवेश्ट्वार गेटवेटू अबूज मार बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं गेटवेटू अबूज मार का प्रवेश्ट्वार ठीक है अच्छा अब इसके बाद क्या किया जाए नदियों के बाद जल्प्रपातों को देखा जाए इस जिले में एकदम ये दक्षिन की तरफ जल्प्रपात म पुलेगा, हादा वाडा मिलकुल वाडा बहुत जगा पर हादा वाडा, मिलकुल वाडा को धन्ते वाडा पढ़ोगे, बीजापूर पढ़ोगे याद रखना नारायनपूर में है समझ में आया क्मी आया नहीं तो जाके किसकी बुक को देखना डॉक्टर एलेन वर्मा की पुस्तक को देखना हादा वाडा मिलकुल वाडा जलप्रपाथ लिया गया है नराएंटपूर डिस्ट्रिक्त में तो waterfall दो देख लिये हो एक हादा वाडा मिलकुल वाडा दूसरा खुरसेल ठीक है एक waterfall और है यहाँ पर पता है जिसका नाम है क्या इमपोर्टेंट प्रॉजेक्ट परियोंगना इस जिले में नहीं है틋 इसके बाद कोई इंडस्टियल एडिया या इंडस्ट्री वो भी नहीं है कोई नाश्नल पार्क wildlife sanctuary नहीं है last में हम लोग आ जाते हैं जन जाती परियतन tribes and tourism तो ध्यान दीजेगा बड़े अच्छे से जन जाती यहां पर अबूज माडिया परियतन में याद रखना नरायन पूर क्या याद रखना नरायन पूर अब परियतन तो नहीं है लेकिन बता दोता हूं यहां पर क्या है तो है राम कृष्ण शूं अश्रम और यह जो आश्रम है यह उन्ने सो पच्यासी में बना राम कृष्ण मिशन आश्रम ठीक है जन जाती चात्रों को बच्छों को वहां पर ट्रेनिंग और सिक्षा दी जाती बहुत बढ़िया इनिशियेट तेव है ठीक है 1985 में बना इस पो इनागरेट कौन किये थे पता है स्वामी आत्मानंद जिनकर नाम से स्कूल्स चल रहे हैं इनागरेट किये थे इसको फिर है तो यहां पर क्या हो गया हमने देख लिया बेसिकली अपना कौन सा डिस्फ्रेक्ट नारायन पूर छोटा सा क्यूट सा जिला है अब आप लोग के मन में आ रहा होगा ना कि अईसने रतीज सब तो कातका मज़ा आतीज की के लेकिन आतका मज़ा नहीं आना गुल्षन पूछ रहे हैं हादा वाडा वाटरफॉल अभी सबसे हाइस्ट है क्या तो गुल्षन जी ऐसा कोई डेक्लेरेशन नहीं है ऐसा कोई डेक्लेरेशन नहीं है ठीक है संभवता नंभी आएगा या तो फिर भ्रिंग्राज आएगा आई एस्ट में लेकिन अभी तक घोषना घोषना कुछ नहीं हुआ है अच्छा भाई लोग प्लीज यार लाइक कर दो 31 बस हुआ है 31 करो लाइ समझ में आयक नहीं आये यह जिला और 35 नहीं होगा तब तक अगला जिला चालू नहीं करूंगा इसी ब्लांक स्क्रीन को देखते रहें ना तुम लोग अच्छा जो लोग नए जुड़े हैं कल 11 बजे क्या करना है कल 11 बजे हमारे यूट्यूब चानल से जुड़ जाना है सी जी का करेंट फैस पढ़ाऊंगा मैं देखो जित्ता बज जाए अब पेक्षा ऐसी है कि 11 से 2 तीन घंटा पढ़ाऊंगा ठीक है और यह देखो बोलते ही 30 हो गया ना खाली नहीं पढ़ा रहा था तो ततकाल 35 चलो तो और यह बढ़िया बात बता रहा हूं कि कल का जो प कल का टॉपिक क्या रहेगा 38 हो गया आप लोग भी गजब लोगों देखते रहे तो लाइक नहीं करते हो लगता है तो कल का जो टॉपिक है ना वो रहेगा विधान सभा निर्वाचन के उपर और इसमें से आप मान के चलो तीन क्वेशन आएंगे मैंने बड़ा ही डीटेल उसका एक नोट्स आप लोगों के लिए तयार कर लिया है ठीक है और बहुत ही डीटेल में उसको अपन पढ़ेंगे ताकि उसमें से किसी भी प्रकार का क्वेशन आये तो बन जाए उसमें मैंने mcqs भी रखे हैं ताकि मैं आप लोग को mcq भी बताऊं और साथ में मैंने content भी रखा है ताकि उस content में हम लोग क्या कर सकें पढ़ाई कर सकें तो अच्छा एक effort में और करूंगा कि current की चीज़े आपको याद करने के चीज़े बता दूंगा ताकि current याद भी हो जाए तो भले उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े लेकिन कोशिश करूंगा कि आ इनिशेटिव को शेयर करो अब बताओ current affairs तो मिल जाएगा तुम लोगों को याद कौन कराएगा चलो बताओ मेरे को कोई है याद कराने वाला कि भाई देख लो यार याद भी हो जाएगा अगला जिला धंते वाला अगला जिला कौन सा है धंते वाला अब दंते वाला में अच्छे से देखेंगे सबसे पहले इसके परोशियों समझनिक लेगा करना एक, दो, और ये तीन, तो इसको बीच में से काटो, इसकी तरफ से दो, वेस्ट की तरफ से एक लाइन लेना, इसकी तरफ से दो, वेस्ट की तरफ से क्या गरना, एक लाइन लेना, अब अच्छे से ध्यान देना, पडोसियों को यहां लिखते हैं तो यह अपना सुकमा है यह वाला हिस्सा है क्या बीजापूर और यह जो बच गया छोटा सा यह क्या है बसतर तो पडोसियों में ध्यान रखना इसके दक्षिन की तरफ सुकमा मिलेगा पश्यम की तरफ क्या मिलेगा बीजापूर और पूर् लोग क्या चुरू किया चैए तो सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे प्रशासन अड्मिनिस्ट्रेशन में पहला पॉइंट या रहेगा बताओ ब्लोक्स विकास्खन क्या क्या ब्लॉक है तो पहला विकास्खन मिलेगा अपने को गिदम गिदम के बाद नीचे एक ब्लोक मिलेगा जो की head quarters भी है क्या नाम है दंते वाड़ा आप अगर इसके east की तरफ चले जाओगे तो एक ब्लोक है south की तरफ चले जाओगे तो एक और है ठीक है अगर आप east की तरफ आए पूर्व की तरफ आपको मिलेगा कटे कल्याण और south की तरफ आओगे कुवां कोंडा तो चार अठो विकास खंड है क्या क्या है गिदम दंते वाड़ा कटे कल्याण कुवां कोंडा समझ गय की नहीं समझ गय थेर है ये बात तो ये चार अठो विकास खंड आप लोगों को यहां पर दिखेगा अगला पॉइंट जिना मुख्याल है हेड़ पॉर्टर लोजी दनते वाड़ा ये भी दिख गया ठीक है तीसरा क्या देखते थे याद करिए नाशनल हाईवे तो नाशनल हाईवे बस्तर की दरब से आ रहा है गिदम क्रॉस करके बीजापुर निकला नाशनल हाईवे नमबर 63 अब याद करो मैं कल बता रहा था 63 की एक ऐसी छोटी सी शाखा है जो कि गिदम से निकलके दनते वाड़ा को क्या करती है जोइन कर देती है नाम है नाशनल हाईवे नमबर 163A और मैंने ये भी बताया था कि 163A 36 गड़ में क्या है सबसे छोटा नाशनल हाईवे है इसका लेंच 36 गड़ में सिरुफ और सिरुफ 12 किलोमेटर है ठीक है चलो अरपन इतिहास की बात तुम रहने दो कहा है टेंशन लेरे भाई बताऊंगा इतिहास में एकदम परिसान मत हो जाओ गज की लटली है ठीक है अभी डिस्ट्रिक्ट पढ़ रहे है न अभी डवियेट नहीं होना है इधर उधर ठीक है चलो अच्छा तयारी के बारे में एक चीज़ बताऊं आदमी अपने आपको आखता कैसे है पता है कि आज जोग्रफी पढ़ रहा है चार दिन पहले हिस्ट्री पढ़ा है उठा के कोई फैक्ट याद करने कोशिश करता है जब नहीं याद आता है तो क्या लगता हिस्ट्री अच्छा स्ट्यार नहीं हुआ है तो अपने आपको आकला इसे मत करिये ऐसे में उल्टा प्रेशर क्रीएट होगा समझ रहें कि नहीं समझ रहें अगर नहीं याद आया तो आपको क्या लगने लगेगा मैं जो पढ़ता हूं याद नहीं होता है तो हिस्ट्री को जब पढ़ेंगे तब हिस्ट्री का देखिए जोग्रफी जब पढ़ेंगे तो जोग्रफी क्रॉस करने लगोगे तो confidence पे impact करेगा समझगे don't do it not good for health हुआ अब इसके बाद विधान सभा तो इस जिले में एक विधान सभाई जिसका नाम क्या है दंतेवाड क्या विधान सभाई दंतेवाड अलोकेक खुश रहो बहुत दिनों बाद देखिया अलोकेक तुम बड़े बचली विकास खंड नहीं है रेनु जी बड़े बचली विकास खंड नहीं है तैसिल भर है गड़बर नहीं करेंगे समझे कि नहीं समझे स्टडी प्लान रिसीत हम बता दिये तुम आये नहीं थे तुम आएं किसमत में नहीं था जाक वीडियोग देखना ठीक है अरे भाई 42 लाइक हुआ है 45 कर दो यार इसको राउंड में रखा करो तो अच्छा रहता है देखने में भी मेरे का अच्छा लगता है चलो 45 कर दो फटाक से अब देखो नेक्स हम लोग क्या देखते हैं विदान सभा के बाद हम लोग देखते हैं भाईया मुनस्पल कॉर्परेशन नगर निगम इस जिलेम ना कोई नगर निगम नहीं है और इसी साथ जिलेक प्रशासन खतम हो जाता है अब इतिहास पे आते हैं यहां मजा आएगा आप लोगो जिले का जो गठन हुआ है ना फॉर्मेशन वर्ष था इसका 1998 और कल मैंने बताया था वर्ष था 2003 जब इस जिले का नाम बदला था और नाम बदल के क्या हो गया था तो नाम हो गया था दक्षण बस्तर दंते वाड़ा ठीक है रवी जी गुड मॉनिंग रवी जी लाइक करो तो नहीं कर रहे हो तो फटाक से लाइक करो चलो तो गठन पॉर्मेशन 1998 में हुआ है इसका मात्री जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट तो मात्री जिला जो है न वो क्या था पता है वो था बस्तर वो क्या था बस्तर चमालीस हो गया एक ठो और कर तो भाई 45 हो जाएगा और जिला खतम होते तक इसको 50 करवा दो तुम लोग ठीक है तुम लोग भी बोलोगे कैसे सर ब्लैक मिल करते हो तो भाई फोकट का चीज मांग रहा हूं लाइक पैसा कड़वित लेच नहीं रहा हूं समझ रहे हैं और जब तक आप लोग हमको सपोर्ट नहीं करोगे तो हम लोग में मोटिवेशन कैसे आएगा आप पतलीवेशन हो जाएंगे तो हम लोग को मोटिवेशन चाहिए ताकि हमारी टीम महनत करे अब कल तुम लोग चाहते हो कि मैं 3-4 घंटा तुम लोग को करेंट अपैर से रटवाऊं याद कर वाऊं तो motivation चाहिए ना भी फिर चलो अब देखना यहां पर ना इस जिले में बहुत शामदार पुरातात्मिक स्थल है क्या गरना इसको बिल्कुल इस जिले के ऊपर ले जाना नाम है इसका बार्सूर बार्सूर के बारे में बढ़िया बार बताता हूं कि बार्सूर को अभ बार्सूर के बारे में यहां लिखता हूं आप लोग अच्छे देखना बार्सूर सबसे पहले इंद्रावती नदी के तड़ पर है कौनसी नदी के तड़ पर इंद्रावती नदी इस नदी के बैंक्स पर है तड़ पर है कौनसा बार्सूर बार्सूर को बस्तर शेत्र में क्या कहा गया है पता है कहा गया है मंदिरों और तालाबों की नगरी City of temples and ponds क्या कहा गया है मंदिरों और तालाबों की नगरी City of temples and ponds कहा गया है किसको कहा गया है बारसूर क्यों कहा गया है पता है क्योंकि प्राचीन काल में बार्शूर से 147 मंदिरों और तालाबों के अविशेश प्राप्थ हुएं, समझें, रिमेंस मिले हैं, मंदिरों और तालाबों के, कितने 147, इसलिए कहा गया इसे, मंदिरों और तालाबों की नगरी, मैंने आप लोगों को बताया भी था, ये question आया है, व बत्तीसा मंदिर, बत्तीसा मंदिर भगवान शिव का टेंपल है, भगवान शिव का मंदिर है, नाम बत्तीसा क्यों है, पता है, क्योंकि मंदिर का जो मंदप है, मंदप समझते हैं, उपर का हिस्सा, ऐसा, ये मंदप ना बत्तिस पिलर्स पर खड़ा है, कितने पिलर्स पर 32 तो 32 पिलर्स पर खड़ा इसले 32 समझ गए कई नहीं समझ गये उसके बाद अगला एक और बहुत फेमस मंदिर है यहाँ पर नाम है क्या पता है मामा भांजा मंदिर कौन सा मंदिर है मामा भांजा मामा भांजा टेंपल मामा भांजा मंदिर समझ मैं पितिहास में इतना याद रखना क्लियर है पितिहास में कितना याद रखोगे तो गठन, मात्रिजिला और बारसूर बारसूर को लोकेट भी कर दिये अब किस पर आ जाएं जोगरफी, भुगोल यहाँ पर हमें जो चट्टान मिलेगा उसका नाम है धारवाड कौन सा रख मिलने वाला है? धारवाड धारवाड से खनीज मिलेगा हमें कौन सा पता है? लोह अयस्क अंग्रेजी में आया नो कहास मिलेगा? घंडारण है पहला दिला बैला धिला मत कर दे ना धिला जाएंगे बैला लोग बैला डीला बैला डीला बैला डीला हिल्ट्स यहाँ से आयन ओर मिलता है समझ गए आप सभी? ठाकी न? अच्छा इस जिले में हमें एक और खनीज दिखता है पता है जिसका नाम है टिन तिन के बारहें ध्यान रखना अगर भंडारण बोले तो चत्तिसगर सेकेंड है उत्तुपादन बोले तो चत्तिसगर फर्स्ट है अगर भंडारणर तो नाम है है भंडाराने में प्रतम पूछा तो रहां से टिन ले लिया था गलत है अगर मेरी बात पर आपको विश्वास नहीं है तो आप क्या करना आप डिपार्क्मेंट आफ माइन्स के द्वारा मिनरल इयर बुक रिलीस किया जाते है भारत का समझ में आया इंडियन मिनरल इयर बुक बोलते हैं उसको ठीक है चले जाना उस पे उसमें इंडिविजूल खनीजों के बारे में अलग-अलग से पीडिएफ रहता है उसमें टि चले तो यह जो तिन है ना इसका भंडारण कि दंतेवड़ा जिला में मिलता है अब यह दंतेवड़ा जिला में कहां कहां से मिलता है तो कटे कल्यान बचेली नरेली और पाड़ापुर कटे कल्यान बचेली नरेली पाड़ापुर यहां से मिल अब इसके बाद परवतों पर आते हैं इसको बड़े अच्छे से देखिएगा यह जो जिला है ना इस जिले में बिल्कुल पश्यम वेस्ट की तरफ आपको इस प्रकार से परवत दिखेंगे अब यह जो परवत है नाम लिख देता हूं बी बी और यह बी परवतों का नाम है बैला दिला परवत कौन से परवत बैला डिला समझ गये के नहीं समझ गये अब यह जो बैला डिला परवत है ना इसमें कुछ चीजों को यहां लिख रहा हूं अच्छे से देखना एक है इसकी उंची चोटी हाइस्ट पीक नाम है नंदी राज और हाइट है बारा दस मीटर तो बैला डेदा हिल्स की उंची चोटी क्या नाम है नंदी राज हाइट है बारा दस मीटर आपको याद होगा जब मैं आप लोग को सेकेंड वीडियो में पढ़ा रहा था तो गौर लाटा बताया था उस समय मैंने कहा था कि गौर लाटा चात्त गड़की सबसे उं मैं आप आया है और उस माप में क्लेम किया जा रहा है कि नंदी राज सबसे उचा है और सेकेंड गौर लाटा है समझ रहे हैं? क्लेम किया जा रहा है, प्रूफ नहीं हुआ है, समझ रहे हैं? तो आप लोग अभी भी फर्स्ट क्या मानना? गौर्लाटा, सेकेंड क्या मानना? नंदी राज, गौर्लाटा कौन से पाट पे? सामरी या लहसून, नंदी राज, बैला डिला परवतों पे, क्लि नंदी राज का बैला डिला परवत, बस्तर के पठार के ऊपर है, तो आप बस्तर के पठार से भी नंदी राज का मिलान कर सकते हो, यह आपको अगले हपते समझ में आएगा, जब मैं आपको फिजिकल डिविशन पढ़ाऊंगा, अब पूछेगा तो फॉस्ट ही लेना है, टीन का प्रोडक्शन, सरोज जी मैं ले पाऊंगा इसे, पता है क्यों, क्योंकि मैं आपने आख से पढ़ाऊंगा यार उसमें, तो मैं है तो क्या जोंगा, प्रोडक्शन में फर्स्ट और रिजर्व में सेकेंड, प्रोडक्शन में फर्स्ट रिजर्व में सेकेंड, प्र पॉड़क्षन में ले ही नहीं सकते है वो भंडारन में होना भंडारन में फस्ट है यहीं बताया ना भंडारन में पूचा यहां पर्दक्ष्न में फ्रोक सुर्थ जी समझ में आया तो ऐसा confusion नहीं होना चाहिए ठीक है टीन का 100% production सिर्फ 36 गड़ से हैं भंधारान में 36 गड़ सेकेंड है प्यसी ने फॉस्ट लिया है इस इस वाट इस इन एनी केस चलो आगे बढ़ जाते हैं इसमें स्वाव विवेक का इस्तेमाल करना है क्या इस्तेमाल करना है स्वाव विवेक का ठीक है अब इसके यह जो बैला डिला परवत है इसके उपर दोडों हिल्ट सेशन है एक ठो हमारे आकासर तो क्या है आकाश नगर दूसरा कैलाश आकाश नगर कैलाश नगर दोड़ो हिल्ट सेशन है समझ गया कि नहीं समझ गया अधिया परवत आपने देख लिए परवतों के बाद क्या आती है नदिया चलो इधर ध्यान देंगे मैं ऐसा मान लेता हूँ कि ये है अपना नंदिराज तो नंदिराज से एक नदी निकलती है इसको लाके यहां पर रखो और ये जो नदी है जो कि कहा से निकली है नंदी र व्हास निकलती है नंदिरात से चंकिनी की खासियत इसका रंग कैसा है पता है रकतलाल ब्लड रेड़ सकतलाल लिखने हो मैं दी रकतलाल ब्लड रेड़ क्यों मैं पता हैं ब्लड किस नदी पानिम कर देते हैं शंखिनी नदी के तो पानी पूरा गंदा हो जाता है लाल हो जाता है समझ में आया की नहीं आया तो शंखिनी अच्छा एक परवत इस दिले में और है ठीक है परवत का नाम है क्या पता है डी से दांगरी डोंगरी क्या नाम है परवत का दांगरी डोंगरी और डांगरी डोंगरी से एक नदी निकलती है जिसका नाम है क्या पता है नाम है डंकिनी समझ गये शंकिनी और डंकिनी शंकिनी को पूरी लाइन में बनाए हो डंकिनी को डैश डैश में इन दोनों नदियों का सं गम होता है दंतेवाड और उसके बाद जो नदी बनकर चली वो है आपकी शंखिनी डंकिनी तो इसमें S प्लस D लिख देता हूँ इसको डबल रोज बना रहा हूँ ठीक है S प्लस D शंखिनी डंकिनी तो शंखिनी आई डंकिनी आई दोनों मिली दंतेवाडा समझे आया फिर एक नदी चली शंखिनी डंकिनी नेक्स अगर आपको ध्यान हो तो बस्तर से निकलके थोड़ा बीजापूर काटके जो नदी थी नाम क्या था उसका इंद्रावती वह आई बस्तर के बाद थोड़ा सा बीजापूर यहीं सा बीजापूर काई है काटके आई दथे वाड़ा अब दन्ते वाड़ा में बार्सूर आ गया उसके तख पर हाकिनार आ गया आप देखते जाओ यह कौन से नदी है अपनी इंद्रावती है कि अ हमाज गये और यह जो अपनी शंकिनी डंकिनी पीये बस की जाकर किस में मिल जाती है इंद्राव्ती फिर आगे जो नदी चलती है वह इंद्रावत इंद्रावति सिंगल अरों सब्सक्राइब estão कि डंकिने double arrows औरे ये निकल के बैलय डिला परवतों से सीधा अधष्ण की तरफ जाती है सुखमा में नदी का नाम है मलगेर क्या नम है नदी का मलगेर कि अगया नदी का नाम डोंगरी शंकिनी का क्या लोग है नंदी राज आई होप आप लोग यहां तक समझ गये नदियों के बाद क्या देखते हैं जल्प्रपात वाटरफॉल्स कि अब यह जो अपनी इंद्रावती नदी है ना उसके उपर इस जिले में आपको मिलेगा साथ धारा साथ धारा जल्प्रपात कौंसा साथ धारा अनेक अनेक धन्यवाद 50 लाइक्स के लिए साथ धारा जल्प्रपात ठीक है साथ धारा के बाद ध्यान रखना आप आजाना इस डंकिनी के उपर आपको सूरत गड जल्प्रपात मिलेगा कौंसा सूरत गड कहां पर डंकिनी के उपर ठीक है फिर एक जल्प्रपात मिलेगा ये बिल्कुल बस्तर से लगा हुआ नाम इसका है तोयर नाला ये तोयर नाला को उपर है तो इंद्रावती पर क्या है साथ धारा डंकिनी पर सूरत गड और तोयर नाला पर है तोयर नाला जल्प्रपात यह देख रहे हो 50 हुआ था एक जन कोई कम कर दिया वापिस उन अंचास हो गया है अई भी लोग हो यार तुम लोग अब मैं बोला हूं तो वापिस उसको 50 कर दी है को चाहते रहते लगता है मोबाइल को देख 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 दो और फाईनली एक जल्प्रपात आपको मिलेगा पुल-पाढ इंदुल के नाम जब है, ये ऐसी लोकल स्वीम पर है, पुल-पाढ इंदुल, बावन, वेरी गुड, बावन्टव हो गया, लाइक, जल्प्रपाद नहीं है, बावन्टव लाइक है, और वड़ा जाओ गे तथा बावंटव जल्प्रपाद हैं, मरजब लगते आज की करें तो क्या क्या वाटरफॉल है इंद्रावती पर साध्धारा है डंकीनी पर सूरत गड़ है फिर बस्तर से लगा हुआ तो यर नाला है फिर पुल्पाड इंदुल फॉल्ट से लोकल स्ट्रीम पर है इसके बाद परियोजना का होगे तो परियोजना यहां पर एक ठ तो बोद घाट यह परियोजना क्या है परियोजना क्या है प्रस्तावित आज से नहीं 1970 से प्रस्तावित आज से नहीं 1970 के समय से परियोजना प्रस्तावित है अम नेक्स क्या है तो नेक्स जिले में इंडस्ट्रिल एरिया और इंडस्ट्री तो दंतेवणा जिला में एक इ टेकनार कौन सा इंडस्ट्रिल एरिया है टेकनार पोई बहुत महद्पुर्ण इंडस्ट्री तो डानेक्स करके एक थो कपड़े का ब्रांड है डैनेक्स दंते वड़ा नेक्स्ट अभी इनलों का नया एक्ठो पांचवा प्लान्ट फुल है जहां से कपड़ा एक्सपोर्ट होगा यौरप में समझे वही यूरोप यूरोप और यूएस में डैनेक्स ठीक है तो इंडस्ट्रील एरिया टेकनार इंडस्ट्री डैनेक्स से याद रखना नाश्टल पार्क वाइल डाइप सेंग्चुडी इस जिलेम नहीं है जी इस जिलेमे नहीं है लास्ट क्या है लास्ट है जन्जाती परियतन ट्राइग्जान टॉरिजम तो जन्जाती कौन से मिलती है यहाँ पर मुडिया माडिया यह लोग मिल जाएंगे मुडिया माडिया जन्जाती हो में मिल जाएंगे कौन मुडिया और माडिया ठीक है कि नहीं है ठीक अब इसके बाद क्या किया जाए परियतन टूरिजम धनते वाड़ा बताने की जौरत है किनका मंदिर है माधनतेश्वरी किनका मंदिर है एक बढ़िया थी कहानी बताता हूं बस्तर का नाम बस्तर कैसे पड़ा करके ठीक है पल्लवी गुड मॉनिंग असल में क्या है क्या नाम था अन्नम देव अन्नम देव को ऐसा कहते हैं कि माता धनतेश्वरी का वर्दान था कि जहां तक तुम चलोगे मैं पीछे पीछे चलूंगी और जहां तक तुम चले गए बिना पल्टे वो छेतर तुम्हारा होगा मतलब तुम्हें आगे चलना है पलट के नहीं देखना है वहां तक का छेतर क्या होगा तुम्हारा तो ऐसा कहते हैं कि अन्नम देव चल रहे थे और पीछे ना पायल की आवाज आ रही थी चंचन तो उनको लग रहा था कि हमाता आ रही है करके और उसके बाद अन्नम देव चलते चलते आगे बढ़े बीच में एक नदी आई और अन्नम देव ने नदी क्रॉस की और नदी में क्या हुआ पायल कावाद नहीं आया त्वन्दम देव सोचे माता नहीं आ रही पलड़ के देख धिये और जहां पलड़ के देखे तो माता ने अपने आचल को ऐसा फैलाया और जितने छेत्र में उनका वस्त्र आया वहीं छेत्र वस्त्र कहला आता है एसा नाम करण है कहानी है और आप लोगको पता हो नहीं कोई ऐसा दोでは बनाने काफ मेंेनिव एक कहानी आपक कहानी मी में बनाना चाहता हूं दो पल्लवी गुड मॉर्णिंग तान्या गुड मॉर्णिंग अगर पल्लवी और तान्या आप दोने लाइक नहीं किया सेशन को प्लीज कर लो सर एकॉनमी का भी क्लास कर स्टार्ट करेंगे क्या एकॉनमिक सर्वे का सेक्षन जरूर कवर करा देंगे लेकिन भारत की अर्थव्वस्था इंडियन इकनॉमी यह नहीं होगा ठीक है उसके लिए समय नहीं है तो आप दोनोंगा लाइक निकी हो तो कर दो तो बावन और दोठो चौवन हो जाएगा गिन गिन के ना ऐसे बटोर बटोर के सकेल रहा हूं मैंसे एक एक करके एक करके चलो ठीक है अब इसके बाद देखना आप अपना दंते वाड़ा यह जो है ना इसके बिल्कुल कहां तक आजओ पश्चिम की तरफ आपको मिलेगा धोलकल अब यह जो धोलकल है न यहाँ पर गणेजी की मूर्ती रखी एक छोड़ा सा परवत है धोलकल परवत उसकी उपर इसको आप नुग जरूर देखये होगे शायद याद ना हो दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को ना सocit Facebook वेसबूद को आप सब fbuck चलाते चो पक्का देखे होगे धोलकल जंगल कैम्प आगे कहां कहां सागे भाई धोलकल के गणेशी लिखता हूं तो सहीं आएगा धोलकल के गणेशी ब्लाक कलर की मूर्ती है देखे होगे यह देखो पक्का आप लोग को ध्यान होगा इसको देख लिए होगे आप लोग गणेश जी का अगर आपने देखा होगा न तो उनके दो दातों में से एक दात कटा हुआ होता है और यह जो एक नात कटा है ना इसके पीछे बहुत सारी कहानी एक ऐसी कहानी है कि महाभारत लिखने के लोगने काटा था और एक कहानी ऐसा है कि परशुराम के फरसे से कटा था यह है तो ऐसा कहते हैं कि यहां के नागवंशी जो शासक थे ना उन्होंने क्या किया था इस मू पूती को यहां से ढखेल के नीचे फेग दिया था बावन त्रेपंद तुकड़ों में मुर्ती तूट गई थी आखेल सरवेबालों ने इसको रीस्टोर किया और उसके बाद स्थापित किया है समध में आएक निया बोलो गनेज भगवान की जय ऐसा करके तुम लोग फिर आ नेक्स ध्यान रखना आप लोग यह जो नदी शंकिनी डंकिनी और नाशल हाईवे जो आप लोग देख रहे हैं 163A इसके बीच में जगा है जिसका नाम है समलूर समलूर जो है ना प्राचीन शिव मंदर के लिए फेमस है एंशेंट शिव टेंपल प्राचीन शिव मंदर क के लिए फेमस है इसी के साथ हमारा यह जो जिला है जिसका नाम है क्या तो नाम है दांते वाड़ा पिनिश हो जाता है क्या हो जाता है यह फिनिश हो जाता है खतम हो जाता है ठीक है चलो तो जितने लोग नए जुड़े हैं उन लोगों को मैं बता दूं कि कल 11 बजे लबहग तीन क्लास में मैं यह कोशिश करूंगा 36 गड़ा का पूरा ख़तम करा दूँं मैं ये भी कोशिश करूंगा कि चीजों को आपको याद करवा दूँं कल हम लोग चत्तिकड़ में निर्वाचन वाला जो टॉपिक है इलेक्शन वाला उससे स्टार्ट करेंगे बहुत महत्पून टॉपिक है बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है ठीक है इसमें से आप मान के चलो निर्वाचन वाले सेक्शन से दो से तीन क्वेश्चन आएगा ही प जब तक मैं नया इंपोर्ट करता हूं तब तक बावन ही है भाई इसको कर दो ना भावना गुड मॉनिंग भावना लाइक निकी होत लाइक करो तो बावन है अभी भी पच्पन करना है इसको पच्पन करो लाइक तब मैं अगला जिला पढ़ाऊंगा जी अगला जिला कौन सा है वैसे बीजापुर पढ़ाऊंगा पच्पन करादो यार वहां दे बोला हूं तो कम कर दिये इंकावन हो गया गया यह दई गये लगते अब नहीं हो सके कोंपनाशा आदमी कम किया है ना फो किसी दूसरे छात्र ने उसको बढ़ाया है फिन ही नहीं नहीं सर का दिल तूट जायगा क्या करते हैं इसको बावन कर देते हैं करके त्रेपन हो गया है को पानी पी अंदो नम्डिसी पलाहूम और भाई निवेश ते कावर अदना परचान हो था स्ते कुछु नाम से आजा मैं तोल चिंडर थों सहीं बता शिखा सर्मक नाम से निवेश तेहर असना जुट मत बोल मैं तोल जांदर हो बाबू है है कि मंगल सुटियों टीलों फिर बावन हो गया कुछ ऐसे लोग है जो लोग गलती स्राइक कर देत हैं फिर व्लोंको को थोड़ दरवहाद मजान अबंद्द होजाते तो dislike करके भाग जाते हैं इस लाइथ करके लाइक को वापिस हो जाए चलो ठीक है बीजापूर है आप क्या किया जाए तो बीजा पूर जो है लोकेशन को समझा जाए ठीक है भई उत्तर की तरफ अगर आप देखेंगे ना आपको पहले क्या मिलेगा पता है तो आपको मिलेगा नरायनपुर्ग उसके बाद मिलेगा आपको पॉंगा गाउं उसके बाद मिलेगा क्या बस्तर तो आपको नौट की तरफ कित्ती लाइन बनानी है च उपर दंतेवण मिलेगा नीचे सुखुमा मिलेगा पिर दक्षिन की तरफ एक लाइन बनाना फिर इसके ना परशिम से बस्ट से भी एक लाइन तो उत्तर से चार पूरब जी परशिम सी एक दक्षिन से एक चंरकान जी गुड कोड मॉरिंग चंद्रकान जी चलो अब इसके बाद देखिए शुरुवात करते हैं नौर्थ की तरब से ये जो हिस्सा है बॉर्डर कर रहा है ये किसके साथ नारायन पुरके साथ ठीक है पर ये चोटा सा हिस्सा कोंडा गाउं से बॉर्डर करता है उसके बाद ये बचा अपना बस्तर इस्ट में आओगे उपर है दंतेवड़ा नीचे मिलेगा सुक्मा यहां से यहां तक बॉर्डर तेलंग आना से है फोड़ा पास लिख देता हूं ताकि चीजे थोड़ी सी माने लगें और यहां से ये हिस्सा महाराष्ट के साथ बॉर्डर करता है तो कैसे याद रखेंगे नौर्थ की तरफ बॉर्डर है नरायनपूर पॉंड़ा गाओं बस्तर से इस्ट में उपर दंतेवड़ा नीचे सुक्मा वेस्ट में उपर महाराष्ट नीचे तेलंगाना इस प्रकार से आप लोग क्या कर सकते हैं चीजों को याद रख सकते हैं ठीक है हमेशा ध्यान आउ तब चीज़े याद रहेंगी रैंडम रटने कोशिश करोगे नहीं रटाएगा ठीक है अहिल्या जी बता रहे हैं लाइक कर दी सर थाइंक्यू सो मच राधे कृष्ण मोटिवेशन गूड मॉर्निंग सर्जी गूड मॉर्निंग आप भी लाइक करो ठीक है चलो अब देखिए हम लोग क्या करते हैं हम लोग शुरुवाब करते हैं सबसे पहला अपना पॉइंट क्या रहेगा तो अपना सबसे पहला पॉइंट रहने वाला है एड्मिनिस्ट्रेशन जिसमें हम लोग विकास खंड देखेंगे विकास खंड इस जिले में चार हैं सबसे पहले एक है ये भैरंगड फिर अगला जो है ना वो डिस्ट्रिक का हेट पॉर्टर्स है मुख्याले हैं क्या नाम है नाम है बीजापूर फिर अगला यह यहां पर है भुपाल पतनम लास्ट में यह नीचे उसूर तो चार्ट विकास कंड़ है भैरंगड बीजापूर कि समझ गें नहीं समझ गें भैरंगड बीजापूर भुपाल पतनम उसूर चार्ट हो विकास कंड़ है चार्ट हो ब्लॉक है ठीक बात नेक्स हम लोग क्या देखते हैं तो हम लोग देखते हैं जिले का मुख्याले हेट पॉर्टर तो बीजापूर दिख रहा है ठीक है अ उसके बाद यह थोड़ा क्या करेगा महाराष्ट काटके फिर इधर तेलंगाना फिर वापस महाराष्ट भाग जाता है आगे तभी तो बर्शी महाराष्ट तक जाएगा तो वापस यह नीचे मैंने बना दिया लेकिन वापस यह महाराष्ट भागता है तेलंगाना काटके नाम है भद्रकाली मैंने बताया था एक नाशनल हाइवे है नाशनल हाइवे नंबर 163 ये नाशनल हाइवे नंबर 163 शाखा है किसकी 63 की जो की निकलती भोपाल पत्नम से है और भोपाल पत्नम से जाती है मैंने बताया था कोदंगल ते लंगाना तक लंभाई 36 किलूमिटर तो चत्तिस गड़ में ये भध्रकाली होते हुए जाती है तो 63 जो एंटर करी थी छट्रम जग्दल पूर से अक्चुली भौपाल पत्नम से बाहर निकल रही है और भौपाल पत्नम से 63 का अगला ब्रांच निकला है 163 जो की क्या कर रहा है भध्रकाली होते हुए तिलंगाना के कोदंगल तक जा रहा है तो यह 63 को पलड़ देना लास्ट के 36 किलोमेटर 163 के लंभाई 36 गड़ में किती है 36 किलोमेटर आई होप आप लोग यहां तक समझ गये ठीक है तो यह हो गया अपना अब अच्छे से देखिएगा जरा नाश्रल हाइवे के बाद अगला जो पॉइंट अपन देखते हैं वो क्या रहता है जिले में विधान सभा विधान सभा इस दिलेम एक ही है क्या नाम है विजपॉर अंग्रेजी में पढ़ातों नहीं आना में इंग्लियूस मुडियम वाले स्टुरिंस को भी पार ठीक है ठीक है भई इसके बाद नगर निकम इस जिलेम कोई नगर निकम नहीं है यतिहांस पर आजाई के यतिहांस पेसे पहले जिले का गठन, formation, वर्ष क्या था, वर्ष था 2007, और इसका मात्री जिला, इसका parent district क्या है, तो इसका parent district basically, लिख देता हूं, मात्री जिला, दंते वाड़ा, कौन सा वाड़ा, मात्री जिला, parent district इसका दंते वाड़ा है, मात्री जिला क्या है, इसका दंते वाड़ा, अब इतिह इतिहास में कहोगे तो as such कोई बहुत important location यहाँ पर ऐसा नहीं मिलेगा जिसको जिलम पढ़ा जाए बाकी जब इतिहास का section पढ़ेंगे पचासुची जाएगा जी क्या दिक्कत है उसमें समझ गया आप लोग हां की न डन तो यहाँ पर इतिहास वाला section खतम अच्छा अब ध् आज़्यन आर्कियन विश्व का प्राचींतम सत्टान समझ में आया आगने यह है यह इगनियस टाइप का रॉक है मतलब गरम लावा के शीतल होने से इसका निर्माण हुए है तो विश्व में में पहली बार जब चटान बना था वो आर्कियाद चटान था समझ में आया ठीर है नेक्स ध्यान आप लोगो यह रखना है इसके अलावा इस बीजापुर जिले में अगला चटान भी है जो कि थोड़ा मिलता है वो है दक्कन ट्राप यह भी इगनियस नेचर का ही रोक है ठीक है साड़े तेरा से साप तोड़ वर्ष्पूरुव बना था इसमें से खनीच क्या मिलता है डेकन ट्राप से बॉक्साइड बताया था याद होगा और बॉक्साइड का भंडारन तरली मेटा कुछ ल लेकिन जो मिनरल्स का डिपार्टमेंट है उसका मिनरल का डिस्ट्रिक्ट वाइज रिपोर्ट आता है उसमें बीजापूर में दिया है बीजापूर पढ़ा रहा हूं जी दंते वाड़ा पढ़ा देता है तो जैसा रिपोर्ट में आएगा वैसा मैं पढ़ा पाऊंगा क् खुद से रिसर्च नहीं कर पाया हूं न ठीक है इतना ज्यानी पुरुस ज्यानी मानुस नहीं हूं मैं यह खुद से रिसर्च कलनूं तो जो सरकारी डेटा रहता है उसको मैं पढ़ा देता हूं बाकी अपने कोई टेंशन है ठीक है परवत हिल ठीक है भई एक फिर यह दो और यह तीन तीन ठो परवत मिलेगा जी क्या क्या है नाम परपल से लिखता हूं एक यू फिर एक ए और एक जी तो यू जो है ना इस परवत का नाम है उसूर परवत ए से है अलबगा और जी से है गोवर्धन तो तीन ठो परवत है उसूर अलबका गोवर्धन उसूर परवत अलबका परवत और गोवर्धन परवत यह वह वाला गोवर्धन परवत निए जिसको कृष्ण भगवान छीन उंगली मुठाये थे तो समझ गया यह वाला नहीं है लेकिन नाम गोवर्धन है अच्छा इस जिले की जो गुफाएं है ना उसको मैं लिखता हूं कौन से ग्रीन कलर से लिख देता हूं ठीक है पहली गुफा आपको दिखेगी यहां पर एक नाड़ा पल्ली की नाम से पर इसके नौट की तरफ अवा पल्ली की नाम से गुफा दिखेगी और यह जो गोवर्धन परवत है ना इस गोवर्धन परवत की उपर अगली गुफा है जिसका नाम है तकल नारायन समझ वाया किस पर है गोवर्धन परवत पर है ध्यान रखना तो तीन ठो केव है दो साल लगा तार पॉरेस्ट की पेपर में यह नाड़ा पल्ली अवा पल्ली आया था समझ गे तो नाड़ा पल्ली अवा पल्ली यह दो केव से याद रखना तीसरा क्या बताया मैं तो ध्यान रखना गुवर्धन परवत के ऊपर एक गुफा है नाम है क्या सकल नारायन तो तीन गुफाएं तो परवत देख ली परवत पर गुफाएं देख ली अब इसके बाद क्या किया जाए नदियों को देखा जाए तो इधर ध्यान से देखेंगे आप सभी है बहुत से पहले ध्यान रखना एक नदी है जिसका नाम गोदावरी है क्या नाम है नदी का गोदावरी अब यह जो गोदावरी है यह बेसिकली महाराष्ट से निकलती है प्रयंबक हिल्स नाशिक के पास से अब यह बहते हुई आती है और यह जब आती है ना तो महाराष्ट और तेल लंगाना के साथ और यह नदी सीधा नीचे चली जाती है उसके बाद सब्सक्राइब में वापस से एंटर नहीं करती गोदावरी नाम है कि क्या नाम है गोदावरी ठीक है आप लोग यहां तक समझ गये अब नेक्स ध्यान रखना दंतेवार अजिश्टिक से आधी आई थी इंद्रावती अब यह इंद्रावती क्या कर रही है तो बॉर्डर पकड़ली महाराष्ट के साथ चत्तिदगण का बॉर्डर बना रही है और यह आई और यह मिल गई किस से पता है तो यह मिल गई अपने गोदावरी में इंद्रावती और गोदावरी का संगम चत्तिदगण में कहां हो रहा है भद्रकाली ध्यान रठना इंद्रावती और गोदावरी का संगम कहां पर हो रहा है चत्तिदगण में भद्रकाली क्लियर है तो भद्रकाली लिख देता हूं यहां पर इंद्रावती प्लस गोदाव का कॉन्फ्लूएंस है जी संगम आप आप लोग बहुत अच्छे समझ गये होंगे अब इसके बाद ध्यान रखना एक छोटी भी नदी है इसका उद्गम नहीं मिलेगा जो कि आक्चुली क्या है पता है इस इंद्रावती की सहायक है नदी का नाम है बेरूडी क्या नाम है बेरूडी समझ गये नहीं समझ गये क्या नाम है बेरूडी इसके बाद एक नदी है जिसके तट पर ये गोवर्धन परवत है और यह जाकर सीधा किसमें मिल रही है जी यह मिल रही है अपने किंद्रावती में नदी का नाम है थोड़ा सा पतला कर देता हूं मोटा हो गया है यहां दिखेगा नहीं चिंता वागू ठीक है अगली नदी यह मिलेगी सीधा आएगी गोदावू डारेक्ट मिलाना नाम है ताल पेरू मैंने बहुत जगह देखा कि ताल पेरू को न चिंता वागू की क्या बना देते हैं सहायक ट्रिब्यूट्री नहीं करना बिल्कुल ऐसा नहीं है डॉक्टर एलेन वर्मा की बुक में जाके जब आप लोग पढ़ोगे ना नदीयों वाला चाप्टर उसमें मैप ने साफ दिया हुआ है कि चंता भागूं इंद्राव Karena मिल रही है अपने मन समत करना भाई समढ़ एकी नहीं समझले चंता वागू किस में मिला ओगे इंद्रावति ताल पेरू इंद्रावती साहयक बेरुडी इंद्रावती इंद्रावती की साहयक गोदूरी साहयक तल अब इसके बाद किया जाए ज संगा या इसको मिलेगा जिसका नाम हैrav nta Palli लंका पल्ली और इस लंका- Zumख श्थानि भाशा में मुज्टा जल्प्रपात कहा गया है सहान आज तो श्थानी रूप से इस लंका प्ली जल्प्रपात को क्या कहा गया है बहता जल्प्रपात लोकल स्ट्रीं पर है लंका प्ली जिसका दूसरा नाम बोक्ता वहां पर बोक्ता वोलते हैं इसको और वह क्या है नमभी नमभी जलप्रपाथ समझ गया यहां तक तो यह जलप्रपाथ हो obrasfall इसके बाद क्या देखते हैं जी पर योजना प्रोजेक्ट तो यह नदी के आपर यहां पर कोई पर-योजना है नहीं फिर क्या हो गया in industrial area इंड़े तो इस जिलम को प्रपात बोलता हूं नाम क्या है इंद्रावती नाशल पार्क इंद्रावती नाशल पार्क 1978 में बना और 1258 स्कार किलोमेटर्स इसका एरिया है समझ गए यह 36 गड़का ओल्डेस्ट नाशल पार्क है तीन तो देखे हो एक ठो 81 में एक ठो 82 में गुरुगासी दासी 80 और 82 में क्या है कांगेर वैली तो 1978 इंद्रावती वान टू फाइवेट स्क्वायर किलोमेटर्स क्या है इसका शेत्रफल है किसका इंद्रावती का ठीक बात तो तीन फाक्ट देख लिए चौथा यह 36 गड़क अधिका और ली नाशनल पार्क है जो की क्या है अईगर रिजर्फ भी है यह बात भी आपको बताया था मैंने अठि चतeeee gleich और सीथानदी उदन्ती तो सीता नदी उदन्ती अचानक मार यह सब क्या है वाइड लाइज सैंचुरी है इंद्रावटी एक मात्र नाश्रल पार्क है जिसमें चत्री सप्सकर मे अख कहो यहां पर फूब बाइसन थे जिनका प्राचीन का अल में शिकार हुआ करता था बाहर बाहर से शिकारी आते थे तो ऐसी एक बार एक शिकारी जो हुआ आया था कहां से बॉम्बे से और यह शिकारी पारसी था, समझाए है, तो पारसी शिकार करने गया, फिर एक गानाच चल गया, कौन सा पता है, शिकार भूद वहाँ फिकार बन गया, समझा है, ये क्या जुलम हुआ, ये क्र्या सितम हुआ, वैसे ही, बढ़ी Match से, क्या हूँआ पता है, वो शिकार करने गया था, और बाइसन में हैर सेट कर रहा था तो और इंज में आ गया वादमी उसका वहीं प्रांच शूट गया तो उसका एक ठोच छोटा स्क्या बना दिये महीं पर मठ बना दिये हैं ठीक है हाला कि आपको पता होगा कि पारसी लोगों बनता नहीं यह समाधि वहाधि लेकिन बना दी है उसका ठीक है समझ यह कि नहीं समझ गया कहां बनाया पता है कुट्रू गाओं में कुट्रू असल में कुट्रू ही वो जगह थी जहां पर बाइसन का शिकार करने जाते थे इंदरावती नाशन पार्क के अंदर आता है इसी को हिंदीम बोल देते हैं कुट्रू अभ्यारण है अंगरेजिंग बोल देते हैं है वुन गेम शांचूरी जाहां पर लाइसेंस के द्वारा रंटिंग किया जाता था ब्रिटिशर्स गेम लाइसन्स दिया करते थे जहां से हंटिंग होता था हंटिंग समझते हैं शिकार कुट्रु गेम सांग चुड़ी था और यहीं कुट्रु गेम सांग चुड़ी में बाइसन का शिकार होता था यहीं पर वो पार्सी गया था वहीं पर हुमेल दिया गया वहीं पर मर गया और इसी कुट्रुगाउं उसका समाध्य है अब यह टेंशन मत लेना कि सर्व समाध्य पूछेगा कहां लेंगे करके तो यह सी ठला थोड़ी तुम लोगों समाध्य पूछेगा यार समझेग नहीं समझेगा इतना बढ़िया कहानी सुनाया हो तुम लोगों सिक्स्टी टूठो लाइक है वो तुम सिक्स्टी फाइक करवाद हो यार तो इंद्रावती नाशनल पार्क इसके बाद वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी बोलोगे ना दोठ हुए क्या क्या है भैरमगड दूसरा है आमेड समझ गये भैरमगड 1983 में बना आमेड 1983 में बना भैरमगड का छेत्रफल 139 स्क्वाइर किलो मेटर्स पामेड काट 262 स्क्वाइर किलो मेटर्स तो जब हम लोग 1983 वर्ल्ड कप जीते हैं ताम लोग बिकट खुश हो गये और खुशी खुशी तीन्ठ अभ्यारण बना दिये कौन कौन सा भैरमगड पामेड और उदंती तीनोक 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 तीनेटी तीम बना है समझे की नहीं समझे कैसे लोग हो यार 62 का 62 जुगार बनाओ कुछ बवस्था बवस्था करो उसको 65 करने का तो यहां तक खतम अब उसके बाद लास्ट पॉइंट आ जाते हैं अपन चटक लाल रण से लिखते हैं जन्जाती पर यटन ट्राइब जन्जाती यहां पर है गदबा कौन सी जन्जाती मिलेगी गदबा अब पर यटन टूरिजम ध्यान रखना भैरमगड यहां पर है भै ठीक है अब बीजापुर के एकदम इस्ट की दरफाना धंतेवाडा से लगा हुआ आपको मिलेगा मिर्तुर क्या मिलेगा मिर्तुर में एक बार एक राधिस्वस्त के सर्वे के दौरान स्थानी तहसिलदार ने भगवान ब्रम्हा की मूर्ती का पोच किया समझ में आया और मंदिर था समझ भी आया ध्यान रखना असल में भगवान ब्रम्हा का मंदिर अगर आप कहें तो वह एक मात्र जगा है भारत में जिसका नाम है पुश्कर प्राजस्थान का पुश्कर जहां पर भगवान ब्रम्हा का मंदिर है और भगवान ब्रम्हा जो है उनका कोई मंद स्कॉट्लेंड हैं हमारे पास अपन श्रीमला है मैंन पार्ट सबर फ्यारेस राजनास दान तो वैसे हमारे पास अपना उनल भूत का तौट का ब्रह्माजीक मंदिर है कहां पर मो disruption अभी मंदिर वंदिर टाईब तो नहीं है पेड के नीचे एसे प्रतिमाव को रख दिये हैं बट मंदिर था यहां पर तभी तो यह प्रतिमाएं है नहीं है ठीक बोल रहा हूं नहीं आधे लोग का तो मेरे स्पढ़ के दिमाग फ्यूज हो जाता है लगता है क्या क्या वत आतरत्यों सर हम लोग कभी जिन्दगी में सुनेच नहीं है करके तो भाई पढ़े नहीं हो मेरे से नहीं सुने हो एक बार पढ़ लोगे फिर दूसरी बार पढ़ोगे सुना सुना लगेगा चीक है अब ये जो इंद्रावती न दी है ना इसके तट पर आपको मिलेगा मटी मरका यहां आप लिग देता हूँ मिर्तुर में लिग देता हूँ ना अगवान प्रम्हा की मूर्ती मटी मरका किस नदी के तट पर है इंद्रावती आपने कई बार देखा होगा नदियों के तट पर ना रेती रहती है तो यहां पर जो रेती है ना एकदम सुनहरे कलर की है समझ में आया एकदम गोल्डन रिवर भांक है यह सुनहरा नदी का किनारा तो सरकार इसको परेटन के लिए डेवलप करना चाहती है तुन्दार नहीं दीख्याए एकदम मस्त गोल्डन सैंड लिखा होता है ऐसा मस्त समझ लेना था सोना वाला होगा ने जाक टूरी लोग बटोरना चालू कर देंगे काम आई हम और सोना के की के नहीं दाई दीखते वस वैसने आसली वाला सोना क्नों है इसे नहीं करना है गड़बढ़ हो जहीं कट पल्लवी बतारियों के सर की हूं सर करके अच्छा लाइक कर दियो वेरी गुड़ पल्लवी जी डन तो यहां पर यह जिला खतम हो जाता है क्या नाम था जिले का बीजापूर अन्त अगर बता दो समझ में आया की नहीं और बढ़ियास बात क्या है पता है इसको मस्त आप लोग क्या करो लाइक वाइक करो सेयर करो सेशन खतम होने तक सतर लाइक कर वादो खूब शेयर गरो अपना स्टेटस बनाये करो अपने संग्वारी लोग तक भेजा करो यह जो सर है यह पढ़ा रहे हैं फ्रीम करके तो तुम लोग यह सब करते ही नहीं हो यार गजब लोग हो कि भावेश बोल दिये समझ में आ गया करके हैं ठीक है कि मैं अगले बार से क्या करूंगा पता है एक ठो ऐसा व्यवस्था करूंगा कि जो जो लाइक और शेयर करेगा बस वही मेरा वीडियो देख सकेगा बाकी लोग देखिछ नहीं पाएंगे करके तब देखता हूं कितना लाइक शेयर आता है और 63 मेरे लगता है जित्ते लोग देख रहे हैं वो सब लाइक भी कर चुके हैं और सब लोग शेयर वेर कर दी हैं अपना फरजी एकाउंट से भी जाके लाइक कर दी हैं लग रहे हैं सब लोग तब ही अब 63 से बढ़ नी रहा है एकदम सैटूरेट हो गया है ठीक है चलो भई क्या कर सकता है आदमी किसमत से ज्यादा थोड़ी किसी एक मिल जाएगा तो जब किसमत हैं 63 हो लाइक है तो फिर कैसे उस से ज्यादा मिलेगा बताओ चलो यह कहां गेगा आगे आगे तर पंच आगे तो यह हमारा सुकमा डिस्टिक का मैप रेडी है बिल्कुल तर शितार सौपलस हो जाएगा लाइक कब प्रस्त तो मेरे यही है कब ठीक है हाला कि मेरे को पता है कि हम लोग नए है हमारा चानल नए आ है इंस्टिट नए आ है समय लगेगा लेकिन होगा ठीक है ठीक बात चलो शुरू करते हैं नौर्थ की तरब से एक दो तीन और यह चार इसको क्या करना दो भाग में बाटना ऐसे तो नौर्थ की तरब से लेना कित्ती लाएं चार वो साउथ की तरब से लेना एक दो समझेके नौर्थ से चार साउथ से दो नाम लिखना चालू करें एकदम साउथ से लिख लेते हैं यह आन प्रदेश है फिर यह क्या है तेलंगान यह आन प्रदेश है यह क्या है तेलंगान यह हिस्सा अपना बीजापुर है ये हिस्सा अपना दंते वाड़ा है और फिर ये छोटा सा हिस्सा बॉर्डर करता है बस्तर से यहां से यहां तक बॉर्डर किस्से कर रहा है उड़ीसा से समझ गए तो सुकमा डिस्ट्रिक के एक्स्ट्रीम साउथ धुर्दक्षण में अंत्रप्रदेश है अब इसके बाद जब इसको क्या करें क्लॉक्वाइस भूमे तो फिर तेलंग आना है वीजापुर है दंते वाड़ा है बस्तर है और उड़ीसा अगर आप ध्यान से देखे खिलेन नमस्ते है खिलेनलािक किया हो नीकियो यार करो तो फटाक से लाइक तुम भी सब बोल रहो हूंगे कमेंट करना बेकार रहें नाम पकड़ पकड़ के सर बोल रहें लाइक करो करके तो तुम लोग नहीं करते हो भाई खुदी करवाता हूं पकड़ पकड़ के और क्या ठीक है चलो मस्ती मजाग खतम आगे बढ़ते हैं सुक्मा ठच्छत्यजगण का एक ऐसा जिला है जो की तीन राज्यों को टच करता है ठीक है तेलंगाना है आंत्रदेशा और उडिसा है वैसा ही जिला क्या है बलरामपुर बलरामपुर भी MP UP और जार्खंड इसको टच करता है ठीक है शुरू करें तो सबसे पहला पॉइंट क्या आता है प्रशासन अड्मिनिस्ट्रेशन और उसी में ब्लॉक विकास ध्यान रखना सबसे पहला विकास खंड है शिंदगर्ड फिर अगला शुकमा लास्ट में है कोंटा शिंदगर्ड शुकमा कोंटा तीन थो बलॉक खुछ जिला मुख्याले क्या है शुकमा एक उम यूकल सो क्या देखते हैं नाशनल हाईवे एक इत दिखेगा है यहाँ पर अग्या रटी कोयाई देक्गा शुकमा से सब़ीड को ने riot तो यह हो गया नाशला हमें नवर 30 की कहानी इसके बाद विधान सभा तो यहां पर विधान सभा एक ही है कुंटा क्या नामा विधान सभा का कुंटा नगर निगम सुक्मा जिलम कोई नगर निगम नहीं एति हास की बात करें तो एति हास जिले का गठन 2012-2012 मात्री जिला पेरियन डिस्ट्रिक्ट इसका क्या था जी दनते वाड़ा तो आपको ध्यान रखना है इस पूरे बस्तर सभाग में दो जिले हैं भीजापुर और सुक्मा दोनों का मात्री जिला पेरियन डिस्ट्रिक्ट दनते वाड़ा था जिले लेकिन पहले नधी बनाना पड़ेगा ना तो नधी बनाओंगा तब बताओंगा ठीक है तो शबरी बनाएंगे तब वाटरवे करेंगे ठीक बात चिंता मत पर लेटी हास में इतना ही याद रखना है गठन 2012 में हुआ है मात्री जिला पेरियन डिस्ट्रिक्ट इसका क्या है दनते वाड़ा और आजाओ भूबोल जोग्रफी जोग्रफी में सबसे पहले यहाँ पर चटान कडप्पा और इससे क्या मिलने वाला है खनीज चूना पत्थर लाइन स्टोन तो कडप्पा रोख है लाइन स्टोन इससे मिलने वाला है ठीक है कि नहीं है कहास मिलेगा तो भंडारन बता देता हूँ गौंगला पकेला फिर ह है नई करस फिर है बिरसठ पाल फिर क्या है रोखेल फिर है कनगी पाली फिर है बगुला घाट यहांस क्या मिलने वाला है चूना पत्थर लाइन स्टोन अच्छा ध्यान रखना एक और चीज़ यहां से न एक खनी जोर मिलेगा टिन आर्कियन चक्तानों से संभवता प्राप्त होता है ठीक है तो वहां पर भी आर्कियन थे कहां पर दंते वाड़ा उसको आड कर लेना नहीं करोगे कोई टेंशन की बात नहीं है पलवी जी नोट्स मिलेंगे क्या हां पलवी जी आप Google Play Store पर जाएं हमारे अपलीकेशन को डाउनलोड करें धारा जी हैस के नाम से अपलीकेशन है और वह जो अपलीकेशन है न उसके अदर फ्री नोट्स के सेक्शन में मिल जाए ठीक, नोट्स मिलेगा, अब तीम, आर्कियान से टानों से मिलता है, गोविंद पाल, मुंड पाल, तोंग पाल, चिंतलनार, फिर है, कच्छीरस, फिर है, स्कियूर, वाडा, और है, बेरी कुपली, यहांस मिलता है, फिर है यह बात, तो टिन, मैंने बताया, आर्कियान से टान, मैंने यह भी बोला, कि आर्कियान को, जाके कहां आड कर लेना, आप दंतेवाडा डिस्ट्रिक्ट में आड कर लेना, नहीं करोगे, तो भी चलेगा, तो टिन, यह जो खनिज है, इसका भंडारन, गोविंद बस लिखा हूं, गोविंद पाल है, गोविंद पाल, मुंड पाल, तोंग पाल, चिंतलनार, कच्छीरस, शिवर वाडा, बेरी क अच्छिन की तरह, नाम क्या पता है, परवत का, जी से नाम है, गोला पल्ली, क्या नाम है, गोला पल्ली, पैसट होगे, सतर नहीं करवाओ गया, खतम करते तक, ठीक है, लाइक को सतर करवादो, मजा जाए, गोला पल्ली यह परवत है, परवत के बाद नदिया, नदियों क को द्यान से देखना यहां पर यह important है हां सबसे पहले शबरी नदी जो की सिक्राम परवत से निकल कर बस्तर गई थी यह आती है सुकमा और आने के बाद यह क्या करती है सुकमा उडीसा के बॉर्डर पर फ्लो होने लगती है तो द्यान रटना यह सीधा ना कोंटा से नीचे इ शबरी शबरी की सहायक दंते वाड़ा से निकली थी मलगेर तो शबरी और सहायक मलगेर ठीक है शबरी नदी के बारे में ध्यान रखना इसमें ना हमारे राज के पोंटा से आन प्रदेश के कुनावरम तक लगभग 36 किलोमेटर्स लंबा एक स्टेट वाटर वे है राज की हमारा क्या है जल मार्ग है समझ गया कि नहीं समझ गया स्टेट वाटर वे है शबरी नदी पर कोंटा से कुनावरम तो कोंटा तो देखिया कुनावरम आन प्रदेश में अक्चुली कुनावरम वह जगा है जहां पर ना शबरी जाकर खुद किस में मिलती है पता है गोदावरी में कुनावरम वही जगा है ये कुनावरम जहां पर शबरी जाकर गोदावरी में मिल जाती है क्लियर है तो ये नदियों को ध्यान रखना नेक्स्ट जल्परपातों की बात कर वेँ वॉटर्फॉल तो मलग्र नदी पे पर फरी नदी के ऊपर रामी द रहा, इसको रहा करना ना, यह यह धर रहा मत करना अगर रानी दहरा कर दियत कपीर movements परहां पर था रानी दहरा Jupy स्थानी सरीटा लोकल स्विम पर था यह रानी दरहा है रानी दरहा यह जो waterfall है यह पर अगला waterfall शबरी के उपर गुप्टेश्वर गुप्टेश्वर और रानी दरहा यह दो accordingly शबरी के ओपर है पिर एक वाटरफॉल मजगेर की ऊपर है नाम क्या है इसका मलगेर इंदुल समझ गये तो जल्प्रपात हो गए जल्प्रपात के बाद पर्योजना प्रजेक्ट में किसी नदी की ऊपर कोई परियोजना प्रस्तावित है नहीं है ठीक है नेक्स हम लोग किस पर आ जाते हैं इंडस्ट्रिल एर्य और इंडस्ट्री तो इस जिले में को इंडस्ट्रू एर्या है क्या तो है सुकमा के नाम से इंडस्ट्रिल एरिया ठीक है लेकिन कोई बहुत महत्वपोर्ण इंडस्ट्री नहीं है कोई महत्वपोर्ण इंडस्ट्री यहाँ पर नहीं है समझ गया कि नहीं समझ गया है फिर नाशनल पारक वाइल लाइफ सैंक्चुरी नहीं है भईया सुकमा मे लास्ट में इस जले का जन्जाती यहां पर मिलती है कौनसी पता है दोरला कॉंसे ट्राइब मिलेगी दोरला और परियतन टूरिजम में एक जगा है रामाराम और यह जो रामाराम है यहाँ पर है चिट पिटिन माता चिट पिटिन माता का मंदर हे काहा पर रामाराम समझे कि नहीं समझे इतना हुबchosन में और कुछ भी नहीं है कि अ है और is petit mine हमने क्या कर लिया सुक्मा डिस्ट्रिक्ट भी खतम कर लिया बस्तर संभाग और पूरे संभागों के परिचाय को हमने क्या किया देख लिया लेकिन आप लोग का लाइक 65 से नहीं बढ़ा 70 करदों बोला था 65 से क्या 66 भी नहीं हो पाया चलो ठीक है कोई बात नहीं तो यहां पर इस क्लास को हम लोग क्या करते हैं स्राप्ति की घोशना करते हैं नेक्स्ट आपको क्या बात ध्यान में रखनी है तो कल 11 बजे आप लोग लाइव आ जाना करेंट अफैर्स के लिए ना सिर्फ पढ़ाऊंगा बलकि याद भी कराने की पूरी कोशिश करूँगा ताकि चीज़े आपको क्या हो सके याद हो सके MCQs भी रहेंगे content भी रहेगा तो question भी करेंगे और पढ़ेंगे भी समझेंगे भी तीन वीडियो में मेरी कोशिश रहेगी इस 36 गड़का पूरा current affairs आप लोगों को याद करवादूं समझे की नहीं समझे ठीक है तो आज के लिए ब हमारे चैनल को लाइक करो subscribe करो अप्लीकेशन को डाउनलोड करो कर लिए हो तो अच्छा बात है अनिंस्ट्रॉल करो फिर करो ठीक चलो तो आजकी ग्लास को यहीं पर खरम करते हैं आप सभी application को डाउनलोड कर लें उसमें से notes मिल जाएगा ठीक है चलो कल मिलते हैं आप सभी से थांक्यू आन् टेक केर